SSC MTS, क्या आप भी इस एग्जाम की तैयारी के लिए इधर उधर भटक रहे हैं? अरे दोस्त, आपको SSC एमटीएस की तैयारी करने के लिए सब कुछ मिलेगा testbook सुपर कोचिंग पर। Paramount coaching, Parcham classes, India studies के सुपर टीचर्स आपके SSC एमटीएस की तैयारी करवाएंगे, वो भी सिर्फ रुपीज टू नाइनटी नाइन में। यहां आपको मिलेंगे ten plus courses, four hundred plus live master classes, two hundred plus practice questions, hundred plus study notes and three fifty plus test series, सिर्फ और सिर्फ रुपीज टू नाइनटी नाइन में। तो फिर किस चीज का है तुमको इंतजार? अभी एनरोल कीजिए SSC एमटीएस सुपर कोचिंग में।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक और बार यहाँ पर testbook super coaching YouTube channel पे। सभी लोग फटाफट आ जाओ, क्लास शुरू कर लेते हैं। आ गए हो तो सेशन लाइक वाइक कर दो, फिर क्लास की शुरुआत कर लेंगे हम लोग, ठीक है? बोलो ठीक है। चलो, मेरी आवाज़ आ रही है ना? हाँ आ रही है, चलो ठीक है। मैं सुनाई दे रही हूँ, दिखाई दे रही हूँ, सब बढ़िया है। चलो क्लास शुरू कर लेते हैं। पहले टाइम देख लेते हैं क्लास का। क्लास का टाइमिंग कब कब रहता है? तीन बजे से क्लास शुरू होती है, पहले इंग्लिश, फिर छः बजे मैथ्स, सात बजे रीजनिंग और नौ बजे जीके जीएस, ठीक है। ये क्लासेस आपको अटेंड करनी है। ये होमवर्क क्वेश्चन अभी आपको आंसर करना है, ठीक है। चलो फटाफट आंसर करो। <clears throat> वैभव आप न्यू हो? मैंने नाम भी पहली बार सुना है, मतलब वैभव नाम मैंने अपने पूरे जीवन में नहीं सुना, ठीक है। जिस जितना सत्य आपकी इस बात में है कि आप वैभव हो, न्यू हो, उतना ही सत्य इस बात में है कि मैंने कभी तक अभी तक वैभव नाम ही नहीं सुना था, ठीक है। ये न्यू स्टूडेंट का एक नया रट्टा है। अरे न्यू हो तो पढ़ाई जल्दी शुरू करो ना। ट्वेंटी नाइन आ रहा है। विशाल का नाम लेना है, ठीक है ले लेते हैं। फिर क्या होगा बताइए, फिर क्या होगा? एक कक्षा में एक छात्र शीर्ष से अठारहवां और नीचे स्थान से बारहवां है, कुल छात्रों की संख्या कितनी होगी? तीस माइनस एक, twenty nine. Option two, option two answer दिया है प्रीति ने और विष्णुप्रिय ने। चलो बाकी बच्चे आंसर करने में इंटरेस्टेड नहीं है, ठीक है।
मनीषा, इतना मुझे याद नहीं है कि एमटीएस वाले फॉर्म में ओबीसी वाली लड़कियों को कितनी फ़ी देनी पड़ती है। आप अपना नोटिफिकेशन चेक कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा। जितने बच्चे भी good evening, good morning, good night सब कह रहे हैं, सभी को गुड इवनिंग है। ठीक है, ठीक है, चेक कर लेते हैं। 450 आंसर आया है। ओके, ये कौन से सर गौरव को नज़र आ रहे हैं यहाँ जो मुझे नज़र नहीं आ रहे, और सिर्फ 39 बच्चे पढ़ रहे हैं, हद है। At what time between 4 and 5, 4 और 5 बजे के बीच किस समय घड़ी की सुई विपरीत दिशाओं में होगी? पहली बात तो बताओ, थीटा यानी कि जो कोण है उसका फॉर्मूला किसको याद है वो बताओ। फॉर्मूला क्या होता है? Thirty H minus eleven by two M. ये आपका आवर है, ये आपका मिनट हैंड। ठीक है, ठीक है। अब हमें कोण क्या दिया हुआ है? सुई विपरीत दिशाओं में यदि है, सुइयां विपरीत दिशाओं में कैसे होंगी? ऐसे। कोण क्या बन रहा है यहाँ? 180 डिग्री। ठीक है, हमें कोण थीटा की वैल्यू 180 मिली है। एच की वैल्यू क्या होगी? 4 से 5 बजे के बीच। 4 से 5 बजे के बीच का मतलब क्या है? ये आपकी घड़ी है, इस वक्त 4 बजे हैं, ये 4 है, ये 3, ये 2, ये 1 और ये 12। ये आपका 5 है और ये 6 है। 4 से 5 के बीच में यानी कि 4 बज चुके हैं, 5 नहीं बजे हैं। 4 बज चुके हैं, इसका मतलब क्या है? घंटे वाली सुई 4 की मानी जाएगी। Minus eleven by two M की वैल्यू हमें पता करनी है। ठीक है, क्लियर। यहाँ पर 180 इक्वल टू फोर थ्री ज़ा twelve minus eleven by two M, minus करो, कितना हो जाएगा? साठ, eleven by two, M two यहाँ आएगा बाई इलेवन, कितना हुआ? एम की वैल्यू वन ट्वेंटी बाई इलेवन। अब हम कहाँ सॉल्व करें? हम्म, अगर आप अभी डिवाइड करोगे, ये मैं हटा रही हूँ, ठीक है, यहाँ हम सॉल्व करते हैं अभी। वन ट्वेंटी बाई इलेवन करो, देखो वन वन ज़ीरो, अभी क्या पता चला यहाँ पे क्या दिख रहा है? इलेवन, लास्ट में बचा टेन। तो यहाँ पर शॉर्ट्स वर्ल्ड क्या चाहिए, हम पढ़ाएँ कि नहीं बता दो। कैसा क्वेश्चन है पारुल? क्वेश्चन जैसा क्वेश्चन है, ये कैसी बात हो गई भला आपकी। तो यहाँ पर कितने हो गए हैं, अगर हम इसको डिवाइड कर रहे हैं, इलेवन वन बाई टेन हुआ है, six twenty one twenty divided by sorry sorry okay, इसको और भी सिंप्लीफाई अगर करेंगे, सिंप्लीफाइड वे में और कैसे लिख सकते हैं इसको, फिफ्टी फोर सिक्स बाई इलेवन लिखा जा सकता है इसको। फिफ्टी फोर सिक्स बाई इलेवन कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर चार में है। चार बजने के बाद फिफ्टी फोर सिक्स इलेवन पे एक सौ अस्सी डिग्री का यहाँ पर एंगल फॉर्म होगा। कैसे? ये सुई चलते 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 पाँच के पास जा रही होगी और ये जो मिनट, ये मिनट वाली घड़ी यहाँ से चल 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 के यहाँ पे पहुँच जाएगी, ये सीधी रेखा आएगी। ये जो एंगल बनेगा ये एक सौ अस्सी डिग्री बनेगा। तो एक सौ अस्सी डिग्री ऑलमोस्ट जब पाँच बजने वाले होंगे तब होगा, इसलिए फिफ्टी फोर सिक्स बाई इलेवन है। योगेश्वर लेट हो गए। आ, यहाँ पर वैभव ये लगा हुआ है तो आप आगे पीछे कर सकते हो अकॉर्डिंग टू द कैलकुलेशन। ये क्वेश्चन समझ नहीं आया, ओह my God, पूरा क्वेश्चन के बाद बोल रहे हो, एकदम मत पढ़ो, क्या चाहते हो, मत पढ़ो, पढ़ाओ आप, क्या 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 कर रहे हो कमेंट बॉक्स में, दिमाग विमाग खराब नहीं करना देखो, ठीक है बेटा। पहले तो आप जाओ, ना पढ़ रहे ना पढ़ाने दे रहे, अब थोड़ा पढ़ाई का माहौल बना जाए। मुझे भी समझ नहीं आई पारुल, ठीक है। घड़ी देखी है जीवन में? घड़ी देखी है? कैसी दिखती है घड़ी? घड़ी कैसी दिखती है?
ये हमारी घड़ी है, बारह, छः, तीन और नौ, एक, दो, चार, पाँच, सात, आठ, दस, ग्यारह। ऐसी घड़ी है घर में किसी के? ऐसी घड़ी है या सब फोन में चेक करते हैं? अच्छा इतना बज गया है। जब यहाँ पर दो सुइयां हैं, मान लो ये दो बज गए आपके, ठीक है, ये क्या बना रही हैं? एंगल, ठीक है। और एक एग्जाम्पल लेते हैं, अलग-अलग कलर से एग्जाम्पल लेंगे। मान लो ये छोटी सुई, बड़ी सुई, ये क्या है? एंगल। यहाँ छोटी सुई, बड़ी सुई, ये क्या है? एंगल। ये एंगल फाइंड करने के लिए, अच्छा पारुल के घर ये घड़ी नहीं है, अफसोस हुआ ये जानकर पारुल, बहुत दुख हुआ मुझे। आपका बर्थडे आया तो बता देना, हम आपको घड़ी गिफ्ट कर देंगे ऐसी वाली, ठीक है। पूर्णिमा आपको भी कर देंगे हम। चलो अब ये जो एंगल है इसको निकालने का एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये है वो फॉर्मूला। अब उसने हमसे क्या कहा, हो गया मस्ती मजाक, आपको करना है तो हम चले जाएं फिर, हम पागल लग रहे हैं जो आपको दोबारा से समझा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आई से I, N से एन, एफ से एफ, ओ से ओ, आर से आर, ए से ए, टी से टी, आई से आई, वी से ई और ई से ई। एम में थर्टीन से ट्वेल्व माइनस वन, ठीक है। तो सुपरफिशियल का कोड क्या हो जाएगा?
पांच में डिवाइडेड है, लास्ट के भी पांच में डिवाइडेड है। एस से आपको सेम लिखना है, super minus one I C I A L, ठीक है। कहाँ पर मिल रहा है ये हमें? आर ई पी स्टार्टिंग में और लास्ट में R E P U S E चाहिए, ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट, यहाँ पर अगर आपको सुपर कोचिंग परचेज करनी है, जहाँ पर अभी SSC फाउंडेशन का लाइव बैच शुरू होने वाला है, जहाँ पर अभिनय शर्मा सर भी आपको पढ़ाने वाले हैं। मैथ्स की क्लासेस होंगी अभिनय शर्मा सर द्वारा, जीएस इंग्लिश और रीजनिंग की क्लासेस भी होंगी। तीन सौ से ज़्यादा लाइव क्लासेस रहने वाली हैं यहाँ पर। तो आप उनको ज्वाइन करने के लिए मेरा कूपन कोड इस्तेमाल कर सकते हैं नेहा, ठीक है। कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको एक बार बता देती हूँ। चलो यहाँ आ जाओ यूट्यूब पर, यूट्यूब पर आ जाओ जहाँ अभी हमारी क्लास चल रही है। कहाँ चल रही है हमारी क्लास, यहीं से चलते हैं। चैनल्स और testbook सुपर कोचिंग पे आ जाओ, यहाँ पर हमारी क्लास चल रही है, यहाँ आ जाओ। जैसे यहाँ पर आओगे आपको सबसे पहले क्या करना है, सेशन को लाइक करना है, शेयर करना है, testbook सुपर कोचिंग को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। शो मोर पे आ जाओ, यहाँ पर C H S L super coaching का लिंक दिया हुआ है, यहाँ पर आ जाओ। जैसे ही आप यहाँ पर आओगे आपको करना है अप्लाई कूपन। अप्लाई कूपन पे क्या लिखना है, मेरा नाम that is Neha, apply कर दो, डिस्काउंट मिल जाएगा टू सिक्सटी नाइन में सिक्स मंथ्स की सुपर कोचिंग, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट, क्या बताना है, टी पी से किस प्रकार संबंधित है? ओके, पी के बाद प्लस है, पी भाई है एस का, एस पुत्री है क्यू की, क्यू पुत्री है आर की, आर माइनस आर पत्नी है टी की। पी से टी का रिलेशन बताना है, अभी यहीं से चेक कर लेते हैं। पी क्या हो जाएंगे, टी की बेटी के यहाँ पर क्या हो जा रहे हैं, टी का पी से क्या संबंध है, ठीक है। तो मम्मी के पापा हैं, मम्मी के पापा maternal grandfather, option number four. Next, plus eight plus ten twelve fourteen. Next कितना हो जाएगा, ten, eight ten twelve fourteen sixteen हो जाएगा। Fifty five sixteen one five six seven seventy one. Next, M I common है, S S C S N. C सबसे पहले आएगा, फिर एन आएगा, okay. S A S B S C, तो वन टू और four, one two four three five one two four. Next.
Three into eight twenty four, three into nine twenty seven, ठीक है। यहाँ पर क्या चल रहा है, इंटू एट और इंटू नाइन हो रहा है। यहाँ पर नाइन को किससे मल्टीप्लाई करें कि एटी वन आ जाए। एट से अगर मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो एटी, नाइन से अगर कर रहे हैं तो एटी वन आएगा। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, नाइन इंटू एट होना चाहिए, क्योंकि ये दोनों नंबर क्या है, सेम है, और ये एट है, ये नाइन है, तो एट और नाइन बचेगा, ये दोनों नंबर सेम होने चाहिए, nine eight seventy two. Clear. Next, can not be formed पूछा है, ठीक है, नहीं बनाया जा सकता सिचुएशन के अक्षरों का इस्तेमाल करके। अटेंशन की अगर मैं बात करूं तो ई नहीं है तो अटेंशन नहीं बन पाएगा, तो इसीलिए हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फटाफट आंसर करेंगे। छह व्यक्ति हैं एक परिवार में, सी बी का पिता है, ए एफ की माता है, डी बी का पुत्र है, बी का पुत्र है डी, ठीक है, ई बी की पत्नी की सास है, ई क्या है, बी की पत्नी की सास, बी की पत्नी तो बी मेल हो गए, बी की पत्नी की सास यानी कि सी की वाइफ हो जाएंगी कौन, ई। एफ डी की बहन है, एफ अगर डी की बहन है तो एफ यहाँ आ जाएगी, और ए क्या है, मम्मी है, तो बी की वाइफ हो जाएंगी क्योंकि एफ यहाँ पे पुत्री है ए की और बी की बेटी हो गई है, तो ए और B husband wife. C E से किस प्रकार संबंधित है, सी ई के हस्बैंड है, option number three. Clear. Next, पिंक का कोड बताना है। डी आंसर आया है। इसलिए कहा जाता है खुद को इतना ज्ञानी ना समझें। First by column next by row, इसलिए कहा जाता है हमेशा जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ये चीज़ पढ़ लें, पर बच्चों को आदत नहीं है। जब सामने वाला ज्ञान दे रहा होता है तब पीठ पीछे हंसना भी होता है कुछ बच्चों को। पिंक का कोड बताना है, पहले कॉलम फिर रो, पहले कॉलम फिर रो, लास्ट में एम आ रहा है, नहीं चाहिए। 88 जी दे रहा है, नहीं चाहिए। 12 हमें के दे रहा है, हो सकता है। 79 हमें आर दे रहा है, नहीं चाहिए। ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, वसुधा 15 मीटर उत्तर की ओर चली, अपने बाएं ओर मुड़ी, फिर से बाएं ओर मुड़ी। वसुधा अब किस दिशा के सम्मुख खड़ी है? साउथ। नेक्स्ट, डोसाइल का कोड है। अगर यहाँ पर देखा जाए C D E I L O सारे क्या हैं, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखे गए हैं, ठीक है। लेबर कैसे लिखा जाएगा? A B L O R U, कहाँ है? ऑप्शन वन, ठीक है। नेक्स्ट, एक बार फटाफट सेशन को लाइक कर देंगे जितने भी बच्चे यहाँ पर हैं, और एक बार सेशन को शेयर भी कर दो because 74 बच्चे हैं, कम से कम यहाँ पर मुझे 100 बच्चे चाहिए और यहाँ पर कम से कम 100 लाइक चाहिए सेशन एंड होने से पहले पहले। तो फटाफट से एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए। पोजिशनल वैल्यूज नहीं याद तो याद कर लीजिए, काम आएंगी। देखो दो से पाँच प्लस तीन, नौ से छः माइनस तीन, बारह से पंद्रह प्लस तीन, अठारह से पंद्रह माइनस तीन। ऑल्टरनेट में प्लस तीन माइनस तीन चल रहा है, ठीक है, ओके। सी प्लस तीन करेंगे तो एफ आएगा, स्टार्टिंग में एक ही जगह है, ऑप्शन नंबर वन हमारा सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे जाने से पहले एक बात बताना चाहूंगी, ये समय याद रख लीजिए, मंडे तेईस जनवरी तेईस से CHSL की क्लास सुबह ग्यारह बजे होगी, एमटीएस की क्लास शाम को सात बजे होगी। क्लियर है सभी को? मेरे जो पहले दो क्लास के टाइमिंग थे ग्यारह और सात, सुबह ग्यारह बजे एमटीएस चल रहा था, शाम को CHSL चल रहा था। मंडे तेईस जनवरी से इन दोनों को स्वैप किया जाएगा। यहाँ पर सुबह ग्यारह बजे CHSL की क्लास चलेगी और शाम को सात बजे यहाँ पर एमटीएस की क्लास चलेगी। टॉपिक वाइज शुरू कर रहे हैं, सीरीज टॉपिक लेकर आ रहे हैं मंडे को तेईस जनवरी। नेक्स्ट, सीजीएल मेंस की क्लासेस चल तो रही थी वैभव। Next question.
सन, मदर इन लॉ, सारे आंसर कर दो, बहुत बढ़िया है। ए एफ की पत्नी है, ए एफ की पत्नी है, एफ मेल मेंबर हो जाएंगे। डी एफ की बहन है, सी जी की बहन है, जो एफ की पुत्री है। एफ की पुत्री कौन है? जी। सी जी की बहन है, जो एफ की पुत्री है, दोनों ही फीमेल हो जाएंगी। बी जी का पति है, बी क्या है? जी का पति है। ई बी का भाई है। ए बी से किस प्रकार संबंधित है? ए यहाँ पर बी की वाइफ की मम्मी है, mother in law, option number three. Next, यहाँ क्या चल रहा है, क्या बताना है? सेम वे में रिलेटेड होने चाहिए, सेम वे में रिलेटेड होने चाहिए। यहाँ पर एट दिया है, सिक्स दिया है, एट सिक्स जा forty eight divided by two twenty four, eight three जा twenty four divided by two twelve. तो यही लॉजिक कहाँ फॉलो हो रहा है? ऑप्शन नंबर वन में फॉलो हो रहा है। ठीक है, हैप्पी बर्थडे अमित सरकार। नहीं विनय, हम आपको इग्नोर नहीं कर रहे, हम सबको इग्नोर कर रहे हैं, हमें नहीं बात करनी है किसी से भी। बच्चे बात करने लायक नहीं है, हमें बात नहीं करनी है। हम किसी की गुड इवनिंग का रिप्लाई नहीं दे रहे हैं, हमको नहीं देना है। फटाफट आंसर करेंगे।
यहाँ पे क्या चल रहा है, ये वाला जो शेप है रोम्बस टाइप का यहाँ है, ये जो स्क्वायर है ऊपर चला गया, सर्कल नीचे आ गया। तो सेम वे यहाँ पर होगा, जो बाहर वाला फिगर है यानी कि हेक्सागन वो यहाँ आएगा और जो सेकंड फिगर है वो ऊपर जाएगा रोम्बस और नीचे ट्रायंगल आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हमें कहाँ मिल रही हैं, ऑप्शन नंबर फोर में। Yes dream worthy, you can take this class for GD and MTS. फटाफट एक बार सेशन को लाइक कर देंगे सभी लोग, जिसने भी अभी तक लाइक नहीं किया है तेजी के साथ सेशन लाइक कर दीजिए। यहाँ क्या चल रहा है, 22 माइनस सेवनटीन फाइव आएगा, थर्टी वन और सेवनटीन माइनस करो फोर्टीन आएगा, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस फाइव, इन दोनों का फोर्टीन। सेम ढूंढना है कि डिफरेंट ढूंढना है, सेम वे से रिलेटेड ढूंढना है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका डिफरेंस कितना है, सेवन है, मत चेक करो यहाँ पर कितना डिफरेंस है, थर्टी वन ट्वेंटी सिक्स का डिफरेंस फाइव है, ट्वेंटी सिक्स से फोर्टी का फोर्टीन है। ठीक है, यहाँ पर फॉलो हो रहा है same logic, that is option number two. Next, यहाँ क्या चल रहा है देखो, सेवनटीन इंटू सिक्सटीन यानी कि एक नंबर कम मल्टीप्लाई करो ये आएगा। वन थर्टी टू कैसे आता है, बारह इंटू ग्यारह करके, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, बारह, ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या गलत हो गया अमित?
Sister in law, okay, check कर लेते हैं। ए सी का पिता है, ए सी का पिता है और डी बी का पुत्र है। डी क्या है? बी का पुत्र है। ई ए का भाई है, ई ए का भाई है। यदि सी डी की बहन है, सी क्या है? डी की बहन है, तो बी ई से किस प्रकार संबंधित होगा? अगर सी बहन है डी की तो ये दोनों क्या होंगे? ये दोनों हस्बैंड वाइफ होंगे। तो बी ई से किस प्रकार संबंधित है? भाभी हो जाएगी, सिस्टर इन लॉ। नेक्स्ट, फटाफट एक बार सेशन को लाइक कर दो जिसने भी नहीं किया है, जल्दी जल्दी सेशन लाइक कर दिया जाए एक बार। Some one are five, all five are six, some six are one, some six are five, दोनों सही, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट, अब जो गुस्सा दिलाएगा उसको फिर झेलना भी पड़ेगा, है ना? क्या योगेश्वर, फटाफट आंसर करो, क्या डिफरेंट है? फोर्थ डिफरेंट है, ठीक है, चेक कर लेते हैं। Plus two plus two plus two plus two हो रहा है, प्लस टू है, प्लस टू थ्री हो गया यहाँ, इसलिए ये डिफरेंट है। नेक्स्ट, नो अजय, बिल्कुल नहीं, आज तो बिल्कुल नहीं। <clears throat> जब आपको कोई अच्छे से समझा रहा हो, आप कहो कि मैम समझ नहीं आया, मैम आपको सीरियस ले लें कि हाँ बेचारे बच्चों को समझ नहीं आया है, मैडम पूरी शिद्दत से समझा रही है, आप लोगों का अलग ही ड्रामा चल रहा है। <clears throat> ओके अर्जू शर्मा, चलो यहाँ क्या चल रहा है, कोड लिख लेते हैं, T B G J M N H, ठीक है, six one nineteen plus one plus one plus one, यहाँ पे प्लस टू हुआ है, आई से एच, ओ से एन, एन से एम, माइनस वन हुआ है, राइट। तो सेम चीज फॉलो करते हैं, स्टाइलिंग, ओके, एस का टी, टी का यू, वाई का Z, Z U T, option number चार, ठीक है। चलो नहीं, हमको नहीं हंसना है ऐसे गिर गिर के, चलिए कोई बात नहीं। ये हमारे testbook सुपरस्टार्स हैं जिन्होंने ऑल इंडिया रैंक हासिल किया है SSC C G L exam में, तो आप भी इनकी तरह आ सकते हैं। Testbook सुपरस्टार यूट्यूब चैनल पे आपकी भी वीडियो आएगी अगर आप यहाँ पे ऑल इंडिया रैंक हासिल करते हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, लव का कोड टीम का बताना है, क्या चल रहा है। एल से पी प्लस फोर प्लस फिफ्टीन से nineteen plus four plus four plus four, तो यहाँ पर एक्स आ जाएगा, यहाँ पर आई, एक्स आई कहाँ है, ऑप्शन वन में, ठीक है। चलो नेक्स्ट, पी पश्चिम की ओर 40 मीटर चलता है, बाएं मुड़ता है 30 मीटर चलता है, फिर वह दाएं मुड़ता है 20 मीटर चलता है, फिर से दाएं मुड़ता है और 30 मीटर चलता है। प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है? नीचे नहीं आ गया, ऊपर जाना था ना, दाएं मुड़ता है, ठीक है, ऊपर जाना है तो ये 40 और ये 20, 60 मीटर दूर है, ठीक है। चलो नेक्स्ट। ओके, आपको गेंडे बनने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, हम हंस देते हैं। हाँ, हम कुछ ज़्यादा ही सीरियस हैं, क्योंकि जब बच्चे गलती करें और उनको एहसास भी ना हो ना तो सीरियस होना पड़ता है। हाँ नहीं, आपको गेंडे <laughs> बनने की ज़रूरत नहीं है, नहीं, इट्स नॉट रिक्वायर्ड। खुश? अब खुश? इनाम मिलेगा। लाओ ममता इनाम दो फिर। मैं मैंने खुद को हंसाया है, मुझे इनाम दो अब। तो क्या दे रही हो? कुछ अच्छा देना। हम मान गए हैं। ओके ठीक है, हम मान गए हैं। अब अच्छा लगा ना? नहीं, इनाम आपको नहीं मिलेगा। चलो यहाँ ये डिस्कस कर लेते हैं। दिव्यम एक बिंदु ए से आठ किलोमीटर पूर्व की ओर यात्रा करता है, दाएं मुड़ता है सी तक बारह किलोमीटर, फिर दाएं मुड़ता है बिंदु डी तक चार किलोमीटर चलता है, दाएं मुड़ता है आठ किलोमीटर, ई से वह बाएं मुड़ता है और एफ तक चार किलोमीटर चलता है। आरंभिक बिंदु से कितनी दूर है? ये पूरा बारह था, ये आठ हुआ, तो यहाँ से यहाँ कितना होगा? चार, ऑप्शन एक, ठीक है। चलो नेक्स्ट, इंग्लिश में एक्सप्लेन कर दीजिए। नहीं, थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करिए। अच्छा, आप आशुतोष सर को बोल दोगे कि मैंने आपका इनाम ले लिया, ओके ठीक है, ऐसा मत करना, मेरी कंप्लेन मत करना सर से। रील्स हम अच्छा बनाते हैं, thank you, thank you Shrikant. चलो फटाफट आंसर करो, अभी हो गए, हम मान गए हैं, ठीक है, it's okay. नौ आ रहा है, ठीक है, देख लेते हैं। ओके, क्वेश्चन पूछा है कितने चिकित्सक भारतीय हैं लेकिन टेनिस खिलाड़ी नहीं हैं। सवाल पूछा जा रहा है आपसे कि ऐसे कितने चिकित्सक भारतीय हैं लेकिन टेनिस खिलाड़ी नहीं है। तो टेनिस खिलाड़ी हमको किससे दर्शाया गया है? टेनिस खिलाड़ी हमको ट्रायंगल से दर्शाया गया है, ठीक है, ट्रायंगल वाला हटा दो। तो यहाँ पर दोनों में कॉमन क्या है? नौ है, ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। चलो नेक्स्ट, चलो हाँ मैं ड्यूअल रोल करती हूँ। चलो चेक करते हैं यहाँ। इनहेल का कोड, इनहेल का कोड दिया है एक सौ दस। हाँ अब लाइक कर दो, अब तो मैं मुस्कुरा दी हूँ, अब तो लाइक कर दो यार। चलो आ, इनहेल का कोड आपको दिया है एक सौ दस, तो कैसे आएगा एक सौ दस? आप लोगों का आंसर आया है कि नहीं? बातें चल रही हैं, कौन है डीपी में, ये ये सब पहले ये डिस्कस कर लो, ठीक है। टिक टिक दो को जानती हो? नहीं, हम टिक टिक एक को ही जानते हैं। अब ये टिक टिक दो कौन है?
इनहेल, तो 110 कैसे आएगा? यहाँ पर इसका हम ऑपोजिट ले लेते हैं, ऑपोजिट में आर, यहाँ पर इसकी खुद की प्लेस वैल्यू लेते हैं, इसका 18 हो जाएगा, इसका 14, यहाँ पर 8, इसका ऑपोजिट लेंगे तो 26, इसका सेम लेंगे तो 12 और इसका ऑपोजिट लेंगे तो 22। इनका ऑपोजिट क्यों लिया? क्योंकि ये वॉवल हैं तो वॉवल का ऑपोजिट लेकर कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर <coughs> हाँ ये बात सही है, पढ़ लो वरना फिर गुस्सा हो जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे 20 30 40 हो गया, ठीक है, ओ नो 40 हो गया। उसके बाद ये कितना हुआ, 20 हो गया, 20 30 40 हो गया, ठीक है। 4 4 तो ये 100 हो गया। हाँ कुछ और छूट तो नहीं गया ना, 20 30 40 हो गया, 91 आंसर आ रहा है आप लोगों का, ठीक है। चेक कर लेते हैं, मैंने कहीं गड़बड़ तो नहीं कर दी। एन का 14 है। ऑल्टरनेट प्लेस वैल्यू लेकर देखें तो, क्योंकि जब हमने वॉवल का लिया तो नहीं आया है, ऑल्टरनेट लेके देखें, हम्म, प्लस 18 करेंगे, 13 करेंगे, 8 करेंगे, ऑल्टरनेट लेकर देखते हैं क्योंकि इससे तो आंसर नहीं आया है। हम्म, इसका ऑपोजिट लोगे तो 18, इसका, इसका 14 आएगा, इसका सेम ऑपोजिट लेना है इसका, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, एस आएगा, 19 हो जाएगा, उससे भी तो नहीं आ रहा है कि आ रहा है, देखते हैं। जेड आएगा तो 26 हो जाएगा, सभी का ऑपोजिट ले लेते हैं यार, सभी का ऑपोजिट लेके देखते हैं। 15 है और 22 है, अब इसको ऐड करो, अब इन सबको ऐड करो, जल्दी ऐड करो, सभी के ऑपोजिट लेके ऐड करो, ऑपोजिट ऐड करके माइनस कर दीजिए वॉवल। अच्छा इतना कुछ चल रहा है क्या? हम्म, कैलकुलेट कर दो मेरे लिए। I think पाँच छः एक सौ तेरह माइनस वॉवल कितने हैं, 1 2 3, ठीक है 110 आ रहा है, ठीक है। इग्नोर वाला देख लेते हैं अभी, इग्नोर, इग्नोर यहीं देखते हैं।
Opposite R T M L, R का आई, ई का वी, ठीक है। अट्ठारह, बीस, तेरह, बारह, नौ और बाईस। अब ऐड कर दो यार। Thirty, fifty, seventy, eighty, eighty nine, eighty nine और नाइन्टी टू, नाइन्टी फोर, माइनस कितना, एक दो तीन, नाइन्टी फोर माइनस तीन, नाइन्टी वन, ऑप्शन थ्री, ठीक है। चलो next, next question, all X are Y, all Y are Z, some Z are X, हाँ, ऑल एक्स आर जेड, हाँ, ऑप्शन टू, ठीक है, दोनों सही। चलो नेक्स्ट। वैभव की आवाज़ नहीं सुनी गई, हाँ क्योंकि वैभव की आवाज़ ही नहीं आई इतनी देर से। मैं भी यही कह रहा था, क्या कह रहे थे? अच्छा अच्छा ठीक है, सीरियसली नहीं लेना था वैभव, सीरियसली नहीं लेना था। जिसका कमेंट मुझे दिखा मैंने बोल दिया, इतना सीरियसली क्या ले रहे हो यार। <clears throat> No soap is desert, no soap is desert, all desert are cup, ठीक है। पहले क्या दिया है? No desert is soap, desert soap नहीं है, हाँ सही बात है। सम कप्स आर डेजर्ट, हाँ ये वाले कप डेजर्ट हैं। सम डेजर्ट्स आर सोप, नहीं, नो का रिलेशन है, गलत बात। ऑल कप्स आर डेजर्ट, गलत बात। सिर्फ पहला और दूसरा सही है। पहला और दूसरा कहाँ सही है? ऑप्शन नंबर चार में, ठीक है। चलो नेक्स्ट, नहीं बनाया जा सकता पूछा है। ए से एल, सी से एच ऑपोजिट है, जे और डी ऑपोजिट है, जे और डी, सी और एच, तो इनके साथ जो होंगे वो नहीं बन पाएगा, ठीक है। नेट को क्या हो जाता है पता नहीं मुझे भी। सेशन एक तो आप लोग लाइक नहीं कर रहे हो, मैं देख रही हूँ, ठीक है। नहीं बन सकता, कौन सा नहीं बन सकता? ए जे सी बन जाएगा, जे एच एल बन जाएगा, डी जे नहीं बनेगा, ए एच सी नहीं बनेगा, थ्री और फोर नहीं बनेगा, कहाँ है ऑप्शन चार, ठीक है, क्लियर है। चलो सेशन लाइक कर दो, समझ रहे हो? ये होमवर्क है, होमवर्क करके आना मंडे को। कब आओगे, कब आओगे? टाइम याद है? कौन बताएगा मुझे अभी? मंडे को कब आना है, जल्दी बताओ। मंडे को कब आना है? सुपर कोचिंग परचेज करनी है तो मेरा कूपन कोड नेहा इस्तेमाल कर सकते हैं और मंडे को ग्यारह बजे आना है, ठीक है, ओके। सुपर कोचिंग परचेज करने के लिए मेरा कूपन कोड नेहा इस्तेमाल कर लेना। बाकी क्वेश्चंस हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। क्लास के टाइमिंग आज तक ये थे, मंडे से चेंज हो रहे हैं। कब आओगे मेरी क्लास में? ग्यारह ए एम, ठीक है। बाकी मुझे ज्वाइन कर लो at the rate Neha ma'am testbook पे, आपको यहाँ पर पीडीएफ और क्लास का लिंक सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना, एक होमवर्क है आंसर कर देना। कितने क्वेश्चन हुए, तीस अराउंड हुए होंगे, ज़्यादा ही हुए होंगे, बता देना कितने सही हुए और क्लास कैसी लगी ये भी बता देना, ठीक है। अब मैं जा रही हूँ, मिलूंगी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय। आप लोग सी एच एस एल की तैयारी करते रहो, हम तो लेंगे नहीं आपकी मैराथन सेशन क्योंकि आप लोग आते ही नहीं हैं पढ़ने के लिए, तो आप लोगों के लिए मैराथन सेशन नहीं होगी। एमटीएस वाले बच्चों के लिए कल होगी, तो मैं एमटीएस वाले बच्चों से मिलूंगी, आप लोगों से मंडे को मिलूंगी ठीक सुबह ग्यारह बजे, ठीक है। चलो bye bye and take care everyone.